हर रोज़ गिरकर भी मुकम्मल खड़े हैं, ए ज़िंदगी देख मेरे हौसले तुझसे भी बड़े हैं। Hello everyone, welcome back to shape up your life. हर कोई फिट होना चाहता है, लेकिन शायद fitness की रियल डेफिनेशन हम में से बहुत से लोग नहीं जानते। खुद को fitness के लिए मोटिवेट कैसे रखा जा सकता है, इसे जानने से पहले ये जानना भी इम्पॉर्टेंट है कि एक्चुअली fitness होती क्या है। कोई कितना फिट है या नहीं, इसका एनालाइजेशन हम किसी की body शेप को देखकर करते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि अगर कोई स्लिम है तो वो फिट है और अगर ओवरवेट है तो फिट नहीं है। ये हमारी सबसे बड़ी भूल है। एक्चुअली body की लुक fitness का सही मापदंड नहीं है। किसी की body कैसी दिखती है ये देखने वाले की मेंटेलिटी पे डिपेंड करता है। Fitness और गुड health सिर्फ एक लुक नहीं बल्कि मेंटेलिटी है। Just change your thoughts and your views will be change. And याद रखें, जब तक हम अपनी थिंकिंग को ट्रांसफॉर्म नहीं करेंगे हमारी body भी ट्रांसफॉर्म नहीं हो सकती। Fitness और गुड health में बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है। कोई भी इंसान फिट है या नहीं, इसका अंदाज़ा उसकी एनर्जी और वो कितना एक्टिव है उसे देखकर लगाया जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि स्लिम ट्रिम लोग फिट ही होते हैं। बहुत बार देखा गया है कि कोई स्लिम है पर एक्टिव या एनर्जेटिक नहीं, और वहीं दूसरी तरफ ऐसे भी लोग हैं जो हैं तो ओवरवेट बट बहुत ही एनर्जेटिक हैं। किसी भी फिजिकल काम को करना उनके लिए ज़रा भी मुश्किल नहीं। इसी तरह से कोई कितना healthy है ये भी हम किसी की body शेप को देखकर नहीं बता सकते। ये पता करने के लिए कि आप healthy हैं या नहीं, अपनी इम्यूनिटी चेक करें। आप इंटरनली कितने स्ट्रांग हैं ये पता चलता है जब आप जल्दी जल्दी बीमार ना हों, और अगर कभी हो भी जाएं तो बिना मेडिसिन्स के आपकी body रिकवर करे। चेक करें कि ईयर में कितनी बार आप डॉक्टर के पास जाते हैं। अगर वंस इन अ ईयर जाते हैं तो बहुत अच्छा, otherwise do something to increase your immunity. कल क्या होगा मुझे पता नहीं और जानना भी नहीं, बट आज मैं खुद को एक्टिव और बहुत ही स्ट्रांग महसूस करती हूँ। कितने साल पहले डॉक्टर के पास गई थी याद नहीं, और इसका क्रेडिट अपनी सेल्फ केयर की हैबिट को ही दूंगी। Be strong not only physically but also mentally. Twenties और थर्टीज़ की एज में मेरे लिए स्लिम होना ही fitness था, लेकिन fitness का रियल मीनिंग अब समझ आ रहा है जब एज बढ़ती जा रही है और साथ में मेरी एनर्जी भी। खुद को फिट रखने के लिए मोटिवेट करें, स्लिम रखने के लिए नहीं। So ask yourself why you want to be fit, just to look good और टू बी एक्टिव और energetic all the time. Do not care what people think of your body. Fitness का रियल मीनिंग वेट लूज़ करना नहीं है, बल्कि फिजिकली और मेंटली स्ट्रांग होना है। जब आपका गोल fitness बन जाएगा तो weightloss तो आपको साइड इफ़ेक्ट्स में मिल जाएगा। आप एक्टिव हैं तो फिजिकली फिट हैं और मेंटली फिट हैं या नहीं ये पता चलता है हमारे फेस की स्माइल से, हमारे बिहेवियर से और सिचुएशन को हैंडल करने के हमारे तरीके से। So I think now it's clear कि fitness क्या है। चलिए अब देखते हैं कि खुद को मोटिवेट कैसे रख सकते हैं। उसके लिए भी खुद से पूछें कि आपके fitness goals क्या हैं।
आप क्यों फिट होना चाहते हैं? goals एक डिसीज़ फ्री body हो या फिर एनर्जेटिक body, और या फिर बात सिर्फ वेट कम या ज़्यादा करने की हो, बिना एफर्ट्स के पॉसिबल नहीं। इसलिए मैं हमेशा सेल्फ केयर पे जोर देती हूँ। उसके लिए healthy ईटिंग हैबिट्स का होना सबसे पहले काम करता है। बहुत से ऐसे फूड हैं जो बहुत सारी न्यूट्रिशन वैल्यू के साथ साथ टेस्टी भी होते हैं, और अगर आपके कुकिंग स्किल्स अच्छे हैं तो बात ही क्या। दूसरी तरफ ऐसे फूड्स जिनकी न्यूट्रिशन वैल्यू ज़ीरो होती ही है और हमारे सिस्टम को हार्म करने के साथ साथ ये हमें लेज़ी भी बनाते हैं, लाइक फ्राइड और जंक फूड। अगर इन्हें खाने से खुशी मिलती ही है तो खा लें, लेकिन बहुत ही कम, क्योंकि right eating habit first and important step होता है टुवर्ड्स अ healthy लाइफ। आपका ब्रेकफास्ट हमेशा ही फुल ऑफ न्यूट्रिशन होना चाहिए। बहुत सारे लोग अपने दिन की शुरुआत कार्बोहाइड्रेट से ही करते हैं, यानी कि डेली बस रोटी परांठा, जबकि फाइबर और प्रोटीन रिच ब्रेकफास्ट आपको लॉन्ग आवर्स तक फुल रखने के साथ साथ ज़्यादा एक्टिव भी रखता है। अपने सामने अपने fitness goals रखें and motivate yourself for healthy eating. खुद के माइंड पे कंट्रोल रखें, body कंट्रोल में ही रहेगी, क्योंकि without signal of mind body cannot even move. Second step to reach your goals is exercise. But किसी तरह का कोई भी workout करने के लिए खुद को फोर्स ना करें, क्योंकि जिस चीज़ में आप इंजॉयमेंट फील नहीं करते हैं वो आप फॉर एवर कर भी नहीं सकते। So choose any physical activity which you enjoy the most. It can be even Bollywood dance, Western dance, Punjabi Bhangra और any other dance form which you like the most. कोई भी workout कितना भी अच्छा हो, लेकिन आपके लिए अच्छा और वैल्यूएबल सिर्फ वही है जिसे करने के लिए आप एक्साइटेड होते हैं, बाकी सब वेस्ट है। फिजिकल एक्टिविटी करने के लिए आपके पास अनलिमिटेड चॉइसेस हैं। ऐसे ही मेंटल एक्टिविटी के लिए भी चॉइसेस की कमी नहीं है। Choice how to feel, how to enjoy and how to be happy. Spend your time, energy and money on your health, क्योंकि जब कभी हम कहते हैं कि exercise करने के लिए टाइम नहीं मिलता तो हम खुद से ही झूठ बोल रहे होते हैं, क्योंकि ये तो हम भी जानते हैं कि अगर एक बार health ख़राब हो गई तो हमारे पास टाइम ही टाइम होगा। दुनिया भर के जिन कामों को करने के लिए अपनी health को निगलेक्ट करते हैं, health ख़राब होने पे वही काम हमारे सामने होते हैं और सिवाय उन्हें देखते रहने के हम कुछ नहीं कर पाते। Try to start your day with fresh morning, और इसके लिए बेस्ट होगा कि रात को जल्दी सोएं और सुबह जल्दी उठें, ना सिर्फ घर के काम या exercise करने के लिए, but to see the beauty of nature, to see the sunrise. कितने लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक अपनी लाइफ में कभी सनराइज़ नहीं देखा होगा। ये नेचुरल ब्यूटीज़ हमारे माइंड को एनर्जाइज और स्ट्रेस फ्री रखती हैं। फुल एनर्जी के साथ अपने goals को पाने के लिए ट्राई करें, but don't bother if you fail to reach your goals, क्योंकि फेलियर्स आर टोटली नॉर्मल। ये हमें लाइफ लेसन्स देते हैं to move on, try again and again and again. मैं healthy खाती हूँ, exercise करती हूँ because I love my body. Nature ने जो body मुझे दी है मैं उसकी रिस्पेक्ट करती हूँ and I love myself as I am.
बहुत सारी चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती, बट कोशिश करते रहना हमारे ही हाथ में होता है। डिसीज़ फ्री लाइफ जीने का सपना देखें और उसे फुलफ़िल करने के लिए एफर्ट करते रहें। छोटी छोटी प्रॉब्लम्स के लिए मेडिसिन ना खाएं। छोटे मोटे फ्लू body खुद ही रिकवर करती है। हेडेक हो तो थोड़ी थोड़ी देर में पानी पिएं और डीप ब्रीथ करें। टाइम लगेगा, लेकिन धीरे धीरे आपकी body को बिना मेडिसिन के ठीक होने की हैबिट हो जाएगी, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी बढ़ने लगेगी। हम बहुत स्ट्रांग बन जाते हैं जैसे ही स्ट्रांग फील करना शुरू करते हैं। पेन को बर्दाश्त करना सीखें। Don't only wish a healthy और a fit body, but push through the challenges. Be confident, be proud of yourself and be your biggest fan. See you in the next video. Till then, bye, take care and stay healthy.